हाय दोस्तों, स्वागत है सैमको यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं मनीष और आज हम Indegene Limited IPO के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। ये company tailor made digital commercial solutions life science industry के पार्टिसिपेंट्स को प्रोवाइड करते हैं, जिनका drug development process, clinical trial process, regulatory submissions, pharmacovigilance और कंप्लेंट्स को हैंडल करती है और तो और मार्केटिंग एंड सेल्स में भी असिस्ट करते हैं। कंपनी दुनिया के टॉप 20 बायोफार्मा कंपनीज के साथ डील कर रही है। इनका बिजनेस वर्टिकल्स को देखा जाए तो enterprise commercial solutions, omni channel activation, enterprise medical solutions, enterprise clinical solutions and consultancy services भी इंक्लूडेड है। IPO के डिटेल्स, ये IPO सिक्स्थ ऑफ मई से एट्थ ऑफ मई तक खुला रहेगा। Face value two rupees per share, price band four thirty to four fifty two rupees per share, lot size thirty three shares, issue size 1841 crores, जिसमें fresh issue 760 crores, offer for sale 1081 crores, employee discount 30 rupees per share और expected post issue market capitalisation at upper price band 10,814 crores. Objects, अपने मटेरियल सब्सिडरीज का डेट क्लियर करने के लिए, केपेक्स को फंड करने और नए कंपनीज को एक्वायर करने के लिए इस इश्यू प्रोसीड्स को यूज करना चाहती है। की स्ट्रेंथ्स, मैनेजमेंट का इन डेप्थ सेक्टर अंडरस्टैंडिंग के वजह से ये की प्रोसेस को एफिशिएंटली मॉडर्नाइज और डिजिटाइज करके इन्हें कमर्शियलाइज कर पा रहे हैं। ये एक हाई बैरियर्स टू एंट्री वाला बिजनेस है। इन हाउस आर एन डी के वजह से भी ये अच्छे से ग्रो कर पा रहे हैं। पेशेंट्स एंड न्यू जनरेशन का टेक अवेयरनेस के वजह से remote monitoring and tele health जैसे सर्विसेज का भी अच्छा स्कोप है। कुछ risks, concentrated list of customers, लगभग टॉप 5 कस्टमर से 48% और टॉप 10 कस्टमर से 67% की कमाई हो रही है। और तो और geographically North America and Europe से 95% ऑफ देयर रेवेन्यूज आ रहे हैं। अगर जियोपॉलिटिकल टेंशन्स बढ़े तो इनके ऑपरेशंस पर काफ़ी प्रभाव पड़ सकता है। ये कंपनी काफ़ी रेगुलेटेड एनवायरनमेंट में काम कर रही है। अगर ज़रा सा भी गलती हुआ तो इनका ब्रांड रेपुटेशन डैमेज हो सकती है, जिसका असर रेवेन्यूज़ पर सीधा दिख सकता है। कंपनी के फाइनेंशियल्स, फाइनेंशियल ईयर 23 में revenue from operations 2306 crores, adjusted EBITDA 454 crores, PAT 260 crores और पैट मार्जिन 11% पर स्थित है। कंक्लूजन, लाइफ साइंसेस इंडस्ट्री का दो मेन सेगमेंट्स है, बायोफार्मा और मेडिकल डिवाइसेस। इन दोनों का कंबाइंड सेल्स 2023 में लगभग 1.8 ट्रिलियन डॉलर्स का था और 2026 तक 2.1 ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच सकती है, अ ग्रोथ ऑफ 5.5% CAGR।
कोई लिस्टेड पीयर ना होने की वजह से इनका फिनेंशियल और ऑपरेशनल परफॉर्मेंस को कंपेयर किया नहीं जा सकता, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है उससे हम ये कह सकते हैं कि इनका सेल्स, एबिटा, एबिटा मार्जिन अच्छे से ग्रो हुए हैं, पर पैट मार्जिन्स फ्लैट हो चुकी है। कंपनी इस इश्यू के कुछ प्रोसीड्स को डेट क्लियर करने के लिए यूज़ करना चाहती है, जिससे इनका फाइनेंस कॉस्ट तो सेव होगा, इनका पैट मार्जिन्स और अदर की रेशियोज में भी इंप्रूवमेंट देखा जा सकता है। करंटली ये कंपनी 38 टाइम्स के अर्निंग्स वैल्यूएशंस पे लिस्टिंग होने जा रही है। कंपनी के ग्रोथ पोटेंशियल, वैल्यूएशंस, बहुत ही नीश सर्विस बिजनेस होने के वजह से हम अपने इन्वेस्टर्स को इस IPO को सब्सक्राइब करने की राय देते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोस के लिए सैमको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.
Samco trading app, आप ही के ट्रेडिंग का अनदेखा सच।
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.